सासाराम में चौथे दिन आज राष्ट्रीय लोक मोर्चा के सुप्रीमो सह काराकाट से NDA प्रत्याशी upendra kushwaha ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। इसके पहले upendra kushwaha का काफिला जो है वो डेहरी स्थित उनके कार्यालय से रवाना हुआ। सबसे पहले वे ताराचंडी धाम पहुंचे हैं, जहां पूजा अर्चना के बाद upendra kushwaha पायलट बाबा के धाम पहुंचे। वहां पूजा और जल अर्पण के बाद उनका काफिला जो है वो सासाराम शहर में प्रवेश कर गया। सबसे पहले बौलिया चौक पर बाबू जगदेव प्रसाद की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। इसके बाद धर्मशाला चौक स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा पर उनके द्वारा माल्यार्पण किया गया। समाहरणालय के मेन गेट पर बने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण करने के बाद आज उनका नामांकन हो गया है। आपको बताएं कि इसके बाद नेहरू पार्क के सामने शहीद भगत सिंह की प्रतिमा का माल्यार्पण किया गया। जीटी रोड के किनारे स्थित बीपी मंडल का प्रतिमा, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा और शहीद निशान सिंह की प्रतिमा पर भी माल्यार्पण किया गया। नामांकन के लिए upendra kushwaha सीधा समाहरणालय पहुंचे हैं। देखिए, काराकाट संसदीय क्षेत्र में upendra kushwaha से पहले छह लोगों ने अपना नामांकन कर लिया है। माले उम्मीदवार सह इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी राजा राम सिंह ने तो आठ मई को और निर्दलीय प्रत्याशी भोजपुरी के सुपरस्टार कहे जाने वाले पवन सिंह ने नौ मई को ही अपना नामांकन जो है वो दाखिल कर लिया। इसके अलावा चार निर्दलीय उम्मीदवारों ने भी अपना नामांकन किया है। बता दें आपको, पवन सिंह मैदान में आने के कारण काराकाट हॉट सीट बन गया है। कहा जा रहा है कि यहां पर मुकाबला जो है वो त्रिकोणीय हो गया है। एक तरफ NDA प्रत्याशी upendra kushwaha हैं तो दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन के राजा राम सिंह कुशवाहा और फिर निर्दलीय पवन सिंह मैदान में उतर चुके हैं। तो तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं सीधे सासाराम से, जहां, जहां upendra kushwaha जो हैं वे पूरे दलबल के साथ आज नामांकन करने पहुंचे थे। गाड़ियों का काफिला जो है वो काफी लंबा और पूरे सासाराम और काराकाट इलाके के जितने भी भाजपा के दिग्गज नेता हैं, चाहे क्षेत्रीय नेता हो, प्रखंड अध्यक्ष हो या मंडल अध्यक्ष हो, सभी के सभी upendra kushwaha के साथ दिखे हैं। और जो ग्राउंड से रिपोर्ट निकलकर सामने आ रहा है, देखिए पवन सिंह चूंकि भोजपुरी के बड़े गायक माने जाते हैं, इस कारण युवाओं में उनका फैन फॉलोइंग अच्छा है। बावजूद इसके upendra kushwaha एक मंझे हुए नेता रहे हैं। काराकाट से पूर्व सांसद भी रहे हैं और सांसद भी ऐसे रहे हैं जिन्होंने पहली बार सदन में डालमिया नगर का मुद्दा भी उठाया। इसके अलावा एक अच्छी पकड़ वहां पर upendra kushwaha की मानी जाती रही है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं जिसमें upendra kushwaha पूरे लाव लश्कर के साथ आज अपना नामांकन करने पहुंचे हैं। उनका नामांकन दर्ज भी कर लिया गया है, मतलब उनका पर्चा जो है वो दाखिल कर लिया गया है। और इसके साथ ही साथ ये तय हो गया है कि वहां पर से अब लड़ाई जो है वो upendra kushwaha वर्सेस राजा राम सिंह कुशवाहा के बीच ही होना है। देखिए, पवन सिंह की एंट्री जरूर हुई है, बावजूद इसके पवन सिंह को वहां पर हवा हवाई नेता ही माना जा रहा है। हमारे रिपोर्टर लगातार वहां से जो ग्राउंड रिपोर्ट बता रहे हैं उसके अनुसार पवन सिंह रेस में भी नहीं है, मतलब लड़ तो रहे हैं, लड़ाई में है, बावजूद इसके जहां तक वोटर्स की बात होती है, वोट गिरने की बात होती है, उस रेस से पवन सिंह काफ़ी बाहर बताए जा रहे हैं। तो तस्वीरें आपको हम सासाराम से सीधा दिखा रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा जो हैं वे अपने पूरे परिवार के साथ पहले पूजा पाठ करने पहुंचे और पूजा पाठ करने के बाद सीधा रोड शो करते हुए, भव्य रोड शो करते हुए जो समरालय है वहां पहुंचे हैं और आज उपेंद्र कुशवाहा ने भी अपना नामांकन दाखिल कर लिया गया है। आपको बताएं कि 1 जून को सातवें फेज में काराकाट में वोटिंग होना है, कांटे की लड़ाई मानी जा रही है और इस कड़ी में एनडीए प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा वहां से तीसरी बार, देखिए 2014 में वहां पर जीते थे, सांसद बने थे, 2019 में महाबली सिंह ने उपेंद्र कुशवाहा को परास्त कर दिया था। बावजूद इसके इस बार एनडीए से उपेंद्र कुशवाहा फिर से प्रत्याशी वहां से बनाए गए हैं।